तो फिर यहाँ पे हम देखेंगे कि प्लस वाला आंसर हमें सेटिस्फाइड कर रहा है, लेकिन जब हम दोनों नंबर्स में माइनस साइन देखते हैं कि सर माइनस फाइव और माइनस थ्री आ रहा है तो इसको कैसे सॉल्व करें। एग्जाम्पल देख लेंगे। हमने पीछे, जैसे पीछे पढ़ा, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा कि यहाँ पे माइनस फाइव है, माइनस थ्री है, है ना, दोनों ही माइनस के नंबर्स हैं। तो क्या करते हैं हम इजी फॉर्म में एडिशन करते हैं बेटा। क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। तो फाइव और थ्री कितना हो जाएगा भाई, एट हो जाएगा, एट हो जाएगा। और मैंने क्या कहा था, जो बड़ी डिजिट उसके आगे का साइन क्या है, माइनस, तो यहाँ माइनस। अब बच्चे ने कहा सर माइनस एट आया तो मैं इससे भी सेटिस्फाइड हूँ। वेरी गुड बेटा, आपने एकदम सही किया ये वाला क्वेश्चन। अब मैं आपसे कहता हूँ कि दोनों ही नंबर पॉजिटिव हैं, तो ये तो यार कॉमन सेंस वाली बात हो गई, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि दोनों ही नंबर अगर पॉजिटिव दिए गए हो तो क्या किया जाना चाहिए, उनको सिंपली ऐड कर देते हैं। सिंपली ऐड कर दिया मैंने यहाँ पे ऐड, और साइन का एक आएगा भाई प्लस। वेरी गुड भाई, दोनों ही पॉजिटिव है ना, क्योंकि है ना। अब आ जाते हैं ये वाले क्वेश्चन पे, जहां पे बच्चे सबसे ज्यादा अटकते हैं। <clears throat> ध्यान देना यहाँ पे बेटा, दो नंबर दिए गए हैं हमें, एक नंबर माइनस एक नंबर प्लस साइन। इन्हें क्या करेंगे हम, माइनस करेंगे बेटा। माइनस करने के लिए सबसे पहले क्या देखना है, सब्ट्रैक्ट करेंगे, मतलब सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट करने पे मेरे पास क्या आएगा, टू। जब भी एक नंबर, आप तो ये याद रखो, जब भी एक नंबर माइनस का दिख जाए, एक प्लस का दिख जाए तो सब्ट्रैक्ट करना है, सीधी बात। अब साइन देखना है, साइन काय का लगाना है, बड़ी डिजिट जो है उसके आगे जो साइन गिवन है वो वाला साइन लगा दो बेटा, ठीक है। ये माइनस, मैंने क्या कहा था, तीनों नंबर, तीनों के आंसर अलग अलग आएंगे। देखो अगर मैंने नंबर लाइन पे प्लॉट करूं इन नंबर्स को, जैसे कि ये नंबर लाइन है मेरी ज़ीरो, अब मैंने कहा आपसे प्लस टू बताओ, तो राइट हैंड साइड चलने पे पॉजिटिव नंबर आता है, तो ये आया भाई सर ये रहा प्लस टू। मैंने कहा प्लस एट बताओ, four five six seven eight, ये आ गया प्लस एट। मैंने कहा कि माइनस वन बताओ, ये रहा भाई। माइनस टू बताओ, ये रहा। उन्होंने बोला माइनस एट बताओ, माइनस एट सर यहाँ पे होगा, ये माइनस एट है। अच्छा, कई बार क्या बच्चे कर देते हैं, जब भी नंबर लाइन पे माइनस वाली चीज़ों को लिखना होता है तो माइनस वाली, सॉरी चीज़ों को क्या, माइनस वाले नंबर्स को लिखना होता है तो वो कैसे करते हैं भाई कि यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि minus one, minus two, minus three, minus four, फिर यहाँ से फिर यहाँ ज़ीरो आएगा। बेटा ये वाला मेथड गलत है नंबर्स को लिखने का, ये ऐसे नहीं लिखा जाता है। नंबर्स को लिखने के लिए नंबर लाइन पे इजी फॉर्म में आप तो याद रखो कि मिड में क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। राइट हैंड साइड चलने पे one two three four five six seven eight nine और टेन और सो एज यहाँ पे प्लस इन्फिनिटी तक आगे बढ़ते जाएंगे। और इधर ये राइट में चलने पे क्या आएंगे हमारे पॉजिटिव नंबर।
और लेफ्ट में चलेंगे तो यहाँ ज़ीरो के जस्ट बाद में क्या आएगा, माइनस वन, माइनस वन आएगा बेटा, है ना। फिर minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, so S कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी तक। ये वाले जो नंबर होंगे वो नेगेटिव नंबर या फिर इन्हें कहेंगे इंटीजर, नेगेटिव इंटीजर, ये भी पॉजिटिव इंटीजर कहलाते हैं बेटा। ये बात समझ में आ गई? <clears throat> ये बात क्लियर है बच्चे? अब आगे की बात जानने के लिए हम क्या समझते हैं बेटा कि, अ, ये तो एडिशन के रूल हो गए, इन सबको क्या कहते हैं, एडिशन के रूल। ये बहुत बार बच्चों आपको कंफ्यूज करेंगे कि सर ये हमें समझ में नहीं आ रहा, हम हमेशा इन नंबर्स में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये किस तरह से ऐड होते हैं, सब्ट्रैक्ट होते हैं। तो एक बार और रिकॉल कर लो इन्हें, यहाँ पे देख लो, अगर दोनों ही नंबर पॉजिटिव आ रहे हैं तो क्या होगा बेटा, ऐड होगा और साइन आएगा प्लस का। दोनों ही नंबर में माइनस साइन आ रहा है। पिछले तो हम क्या करते थे, उनके मिड में जो साइन आ रहा था उस हिसाब से हम उस क्वेश्चन को सॉल्व करते थे, लेकिन अब क्या दोनों ही नंबर का साइन देखना है थोड़ी एडवांस मैथ्स से, तो एडवांस मैथ्स के हिसाब से अपनी स्किल्स को बढ़ाना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, माइनस सॉरी प्लस सिक्स है और प्लस फोर है, दोनों ही पॉजिटिव नंबर्स आ रहे हैं, तो क्या करते हैं हम ऐड करते हैं और साइन का का आता है पॉजिटिव का। दोनों ही नेगेटिव नंबर आ रहे हैं तो हम तब भी क्या करेंगे, ऐड करेंगे और साइन का का आएगा बेटा माइनस का। जैसे यहाँ पे माइनस सिक्स और माइनस थ्री था तो साइन का का था माइनस का, और इनका क्या किया मैंने ऐड किया तो क्या आया मेरे पास नाइन, ठीक है। और अगर एक डिजिट में भी माइनस आ जाता है, जैसे कि यहाँ पे आया हमारे पास एक डिजिट में भी माइनस आ गया यहाँ पे, तो हमने यहाँ क्या किया, जैसे ये मेरे पास माइनस सिक्स प्लस फोर ऐसे दे दिया, चलो है ना। अब मैंने यहाँ पे दूसरा साइन कर दिया, एक डिजिट में भी माइनस आ गया, तो मुझे क्या करना है, सिंपली सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट मतलब कम करना है, छः जो सिक्स है उसमें से फोर डिजिट कम कर दी, माइनस कर दी, तो सब्ट्रैक्ट कर दी, तो क्या बचा वन टू थ्री और फोर, क्या बचेगा बेटा टू, ठीक है। ये और बच्चे वाले तरीके से बताऊं क्या, ये लो बेटा एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब इसमें से कितने कम करने हैं, four, one two three four, कितना बचा एक दो टू, तो ये टू लिख दिया, ठीक है। बड़ी डिजिट के आगे का साइन है माइनस का, तो ये माइनस याद रखना, बड़ी डिजिट के आगे जब भी दोनों में से किसी एक नंबर में माइनस आ जाए तो हमेशा साइन किसका लगेगा, बड़ी डिजिट के आगे जो भी नंबर गिवन है उसका साइन लगा देना बिना देखे। ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन के रूल्स हो गए, ये बात समझ में आ गई नहीं तो इसका पीडीएफ आपको लिंक में मिल जाएगा, आप देख लेना एक बार, और वरना ये तो है सही, आप वीडियो पॉज करके एक बार इसे और अच्छे से समझ भी सकते हैं, ठीक है बेटा।
ठीक है बेटा, अब हम लोग आते हैं मल्टीप्लिकेशन के रूल्स पे। मल्टीप्लिकेशन का रूल क्या होता है भाई? जैसे हमने एडिशन के भी रूल पढ़े, वैसे ही मल्टीप्लिकेशन में भी रूल हमें समझाए गए हैं। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ आपके मल्टीप्लिकेशन रूल्स। मल्टीप्लाई करने पर जो हमारे पास रूल दिखाए गए हैं वो देखते हैं। जब भी दो डिजिट गिवन है हमें, दो डिजिट गिवन है और दोनों ही प्लस पॉजिटिव हैं, दोनों ही पॉजिटिव हैं, तो वो क्या होंगी आपस में मल्टीप्लाई तो होंगी, मगर यहाँ पे मेन बात किसका आ रहा है, साइन का। साइन का एक आएगा, तो साइन जो आएगा वो भी काय का आएगा बेटा, प्लस का आएगा, और आंसर मल्टीप्लाई होगा। क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। जैसे कि टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, दोनों ही डिजिट पॉजिटिव हैं, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, टू थ्री ज़ा सिक्स लिखा और आपस में मल्टीप्लाई करके यहाँ पे आंसर में क्या आएगा, प्लस, ठीक है, साइन भी प्लस का आएगा क्योंकि दोनों ही डिजिट प्लस हैं। अब अगर मैंने यहाँ पे एक दोनों ही डिजिट माइनस की दे दी तो भैया क्या होगा? अब ये बात ध्यान रखना, माइनस का एक रूल है कि अगर दोनों ही नंबर, दो नंबर गिवन है और दो माइनस आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, क्या कहा मैंने, दो माइनस, या फिर यहाँ पे मैं लिख दूँ इवन माइनस नेगेटिव नंबर वह be multiplied by each other, then answer were always comes in positive sign. ठीक है बेटा, जब भी इस लाइन का मतलब क्या हो रहा है बेटा यहाँ पे, जब भी दो नंबर या फिर इवन नंबर हमें माइनस में गिवन है वो आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, क्या कहा मैंने, जब भी इवन नंबर हमें गिवन है और वो सारे माइनस में आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो उनका मल्टीप्लीकेशन के बाद जो आंसर आएगा वो काय का आएगा बच्चे, प्लस का आएगा, पॉजिटिव आंसर आएगा। ठीक है, ये बात ध्यान रखने वाली है कि इवन नंबर्स नेगेटिव साइन में अगर आपस में मल्टीप्लाई है तो हमारा आंसर प्लस में आएगा और वो जो होंगी डिजिट्स आपस में मल्टीप्लाई होंगी। जैसे यहाँ देख लेते हैं एक बार हम, माइनस सॉरी प्लस प्लस और ये मल्टीप्लाई ठीक है, क्या होंगी? मल्टीप्लाइज। बात समझ में आई? किस तरह से भाई? Minus two multiply by minus three, दोनों ही माइनस क्या आ गए यहाँ पे देख लो बेटा। तो मैंने क्या कहा, इवन नंबर में है, इवन नंबर में है तो क्या होगा, थ्री टू ज़ा या फिर टू थ्री ज़ा सिक्स तो होना ही है। दोनों दो नंबर आए हैं, दो क्या डिजिट है बेटा, इवन डिजिट है, तो क्या होंगी यहाँ पे, साइन का आएगा, आएगा प्लस का आएगा। ये बात समझ में आ गई यहाँ पे आपको, ये बात समझ में आ गई ना। इसके बाद आगे बढ़े, बताओ, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने पे हमने क्या देखा कि odd number, odd negative number were be multiplied by each other, then answer were always comes in negative sign. इसका मतलब क्या है, जब भी दो नंबर गिवन है हमें, या फिर सॉरी, जब भी हमें ऑड नंबर में कोई डिजिट गिवन है, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं कह देता कि minus one multiply by minus two multiply by minus three, यहाँ पे ऑड नंबर्स में डिजिट गिवन है वन टू थ्री, थ्री क्या है हमारा ऑड नंबर है। अब यहाँ पे इन दोनों को ऑड नंबर में गिवन है ना मैंने, मेरे तीनों माइनस के साइन, तो जो आंसर आएगा वो मेरा किसमें आएगा, नेगेटिव में। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, वन टू ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स हमारा आंसर। और साइन का का आएगा माइनस का, माइनस का क्यों आया बेटा, क्योंकि ये ऑड नंबर में हमारी डिजिट्स गिवन थी, यहाँ पे किसमें थी, इवन नंबर में हमारी डिजिट्स गिवन थी। ये बात क्लियर हुई? चलो अगर नहीं हुई तो वीडियो वापस से पीछे की तरफ रिवाइंड करके एक बार देख लेना, समझ लेना एक बार, है ना, डाउट में मत रहना। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग थोड़ा सा और ब्रीफली, जो हमारे डिवाइडेशन, सॉरी डिवाइडेशन क्या, इसके बाद हमारा एक रूल और रहता है प्लस माइनस में। अगर दो नंबर, दो डिजिट आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं और एक भी साइन, एक क्या है मेरा इवन नंबर है या ऑड नंबर है बताओ, ऑड नंबर है ना, तो एक भी साइन मेरा माइनस में आ जाता है ना तो ऑड हो गया, ऑड हो गया तो मतलब क्या है माइनस, जैसे कि two multiply by minus three तो माइनस सिक्स। यहाँ पे, अ, बड़ा छोटा नहीं देखना है, बड़ा नंबर छोटा नंबर नहीं देखना है, यहाँ पे हमेशा अगर एक बार भी माइनस आ गया तो माइनस का साइन आएगा, माइनस सिक्स, सॉरी, ठीक है। ये बात समझ में आ गई बेटा, क्लियर है?
तो हमारे पूरे ये रूल्स हो चुके हैं, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन के सारे रूल हो चुके हैं। यहाँ पे आप देखो ज़रा कि एडिशन करने पे हमारे पास जो भी डिजिट आ रही थी वो कुछ इस तरह से थी, ठीक है। एडिशन करने पे हमारे पास जो भी डिजिट आ रही थी वो कुछ इस तरह से थी, है ना। सब्ट्रैक्ट करने पे और ऐड करने पे इस तरह से आ रहा था। यहाँ पे ऐड माइनस माइनस ऐड, बड़े नंबर के आगे जो साइन होगा वो, और सब्ट्रैक्ट, ठीक है। और मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास क्या आ रहा है बेटा, मल्टीप्लाइज दोनों पॉजिटिव हैं तो पॉजिटिव, दोनों नेगेटिव है तो भी पॉजिटिव। एक भी बार अगर मेरे पास नेगेटिव आ जाता है, एक भी बार अगर मेरे पास नेगेटिव साइन आ जाता है तो answer will always come in negative. Same as, same as बच्चे किसमें हमारे जो डिवाइडेशन, डिवाइडेशन रूल्स हैं वो सेम किसके ऊपर चलते हैं बेटा, मल्टीप्लिकेशन के ऊपर ही चलते हैं। कैसे, अगर दोनों ही नंबर पॉजिटिव में आपस में डिवाइड हो रहे हैं तो answer will come in positive. अगर दोनों ही नंबर आपस में नेगेटिव है और नेगेटिव में डिवाइड हो रहे हैं तो आंसर कम इन पॉजिटिव। एक भी नंबर, एक भी सिंगल नंबर मेरा नेगेटिव में आ जाए तो answer will come in negative sign, ठीक है। सेम डिट्टो जो हमारा मल्टीप्लिकेशन का रूल है वैसे ही डिवाइडेशन का भी सेम रूल होगा, दोनों में कोई फर्क नहीं होगा। यहाँ पे दोनों ही एक दूसरे के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, एक दूसरे को देखते हुए चलते हैं, ठीक है। ये बात क्लियर हुई। अब हम कुछ बेसिक रूल्स पे आ सकते हैं। यहाँ पे क्या-क्या रूल्स होते हैं भाई, Commutative property, commutative property, commutative property क्या होती है बेटा, अगर दोनों ही number A plus B given है तो यहाँ पे क्या होगा, बी प्लस ए, ठीक है। लेकिन ये नहीं कह सकते एडिशन की कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी यहाँ पे लागू होती है, लेकिन बी माइनस ए कभी भी नहीं होगा। जैसे कि two plus three is equals to three plus two होता है, लेकिन two minus three is not equals to three minus two होगा। आप खुद करके देख लीजिए एक बार इसे, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को। टू थ्री, जैसे टू प्लस थ्री लिखा मैंने, थ्री प्लस टू लिखा, ये फाइव आया, इज इक्वल्स टू ये भी फाइव आया, ये यहाँ प्रूफ हो रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ लिखता हूँ two minus three is equals to three minus two, तो ये कितना हो गया माइनस वन, ये कितना हो गया वन। क्या है बराबर बराबर होते हैं क्या, माइनस वन वन नहीं होते ना, तो यहाँ पे नॉट इक्वल्स टू लगा देंगे हम। नॉट इक्वल्स टू लगाने का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, सीधा सीधा कि हम इसका विरोधाभास कर रहे हैं, इसका विरोध कर रहे हैं, इस जो हमने यहाँ पे ये रूल लिखा है इसका, उसको मना कर रहे हैं कि आपने गलत लिखा है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं आगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी पे।
Associative property. Associative property क्या कहती है बेटा? एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहती है कि अगर मैं दो डिजिट, अ, किसी भी एक इक्वेशन को इस तरह एडिट ऐड करता हूँ और उसे इस तरह ऐड करूँ तो दोनों के आंसर पे ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा, दोनों के ही आंसर जो हैं वो सेम ही आएंगे, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। ठीक है, अप्रॉक्स यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि ये जो माइनस वाला साइन है ना, ये कभी इक्वलिटी नहीं देगा, ये कभी भी इक्वलिटी नहीं देगा। खाली ये वाला एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है इसी में लागू होती है। जैसे कि अगर मैं कहूँ three plus two plus one, three plus two plus one, तो ये कितना हो गया बेटा, टू और one three, three two five plus one, ये कितना हो गया six is equals to six. यहाँ पे ये हैंड्स प्रूफ हुआ, मतलब ये यहाँ पे, आ, हमारे पास हमने प्रूफ कर दिया, ये प्रूफ आ गया हमारे पास कि यहाँ सर ने जो बताया वो सही था। ये दोनों, अ, किसी भी तरह से किसी भी, अ, ब्रैकेट के बाहर लिखे जाएं या ब्रैकेट के अंदर लिखे जाएं, ऐड करने पे हमारा आंसर यही आएगा। लेकिन नेगेटिव में ऐसा नहीं होगा, नेगेटिव वाले साइन में ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे थोड़े चेंजेस आ जाते हैं कभी-कभी, तो वो हम नहीं करते हैं। ठीक है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सिर्फ एडिशन के लिए लागू होगी। वैसे ही कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी भी हमारी एडिशन के लिए लागू होगी, सबट्रैक्शन के लिए नहीं लागू होगी। ठीक है बेटा, ये वाली बात समझ में आई यहाँ पे। इसके बाद हम कुछ चीज़ों के बारे में, अ, जान लेते हैं जो कि हमारी एक डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कहलाती है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या होती है भाई? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज जितना हो सके उतना कवर करने की कोशिश करूंगा, नहीं होगा तो अगली वाली क्लास में हम इसको ज़रूर कवर करेंगे। अ, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या कहलाती है बेटा? यहाँ पे अगर मेरे पास A multiply B plus C, ये क्या है? अ, ये हमारा, अ, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन का कॉम्बिनेशन है। जब भी हमें इस तरह दिया हो तो ये क्या करता है, ये जो ए है ना, ये आपस में क्या हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। मतलब यहाँ पे जो ए मल्टीप्लाई इस पूरे ब्रैकेट से हो रहा है, इसका मतलब है पहले ए जो है वो बी से मल्टीप्लाई होगा, फिर ए जो है वो सी से मल्टीप्लाई होगा। इसको लिखने का तरीका क्या है बेटा, A multiply by B plus A multiply by C. ये बात समझ में आ रही है? यहाँ पे गौर करना बेटा, यहाँ पे हमेशा हम मात खा जाते हैं। क्या होगा, ए पहले किससे मल्टीप्लाई होगा, बी से, फिर ए किससे मल्टीप्लाई होगा, सी से, फिर जो आंसर आएगा वो हमारा गिवन होगा। जैसे कि टू कर दिया मल्टीप्लाई मैंने, अ, यहाँ पे फोर प्लस फाइव से, तो किस तरह करना होगा इसको, इस तरह सिंपली इसको ऐड करके नहीं। देखो बेटा क्या करेंगे, पहले two multiply by four plus two multiply by five, फोर टू ज़ा एट, फाइव टू ज़ा टेन, टोटल कितना हो गया एटीन। तो ये हमारा आंसर आ गया बेटा, यहाँ पे एटीन हमारा सिंपली आंसर दे दिया गया है यहाँ पे। इसी तरह ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हो गई। कुछ छोटी मोटी बातें और है वो जान लीजिए आप कि अगर मेरे डिनोमिनेटर में, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर समझते हो ना, ऊपर नीचे, जो ऊपर होता है उसे न्यूमरेटर कहते हैं, जो नीचे गिवन होता है उसे डिनोमिनेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? डिनोमिनेटर, ठीक है। अगर मेरा डिनोमिनेटर कभी भी जीरो के इक्वल आ जाए, denominator is equal to zero, तो सपोज करो मेरे पास टू अपॉन जीरो है, या फिर तो इसका मतलब क्या होता है, इन्फिनिटी या फिर नॉट डिफाइंड। ये मैथमेटिक्स में डिफाइंड नहीं है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, इन्फिनिटी के इक्वल लिखते हैं, क्योंकि इन्फिनिटी भी अभी डिफाइंड नहीं है। कोई से भी डिजिट, सपोज करो मैंने एक्स ले ली, एक्स कोई से भी डिजिट मान ली मैंने, तो एक करोड़ रख दिया यहाँ पे, एक करोड़ के नीचे अगर मैंने डिवाइड में ज़ीरो कर दिया तो उसका आंसर क्या आएगा बेटा, इन्फिनिटी आएगी, ठीक है, उसका आंसर नहीं दिया जा सकता। लेकिन अगर मेरा, मैं ज़ीरो को किसी भी डिजिट से डिवाइड करता हूँ तो वो हमेशा हमें क्या देगा, ज़ीरो ही देगा। जैसे कि हम देखते हैं अगर किसी भी डिजिट को, जैसे टू है, उसे मैं ज़ीरो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या आता है, ज़ीरो। वैसे ही ज़ीरो को किसी भी डिजिट से डिवाइड करने पे क्या देगा, वो हमेशा ज़ीरो ही देगा। वैसे ही दो है या फिर कोई भी एक्स डिजिट है, उसको ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया तो ज़ीरो, ठीक है, या फिर कोई भी एक्स डिजिट उसको वन से मल्टीप्लाई किया है तो वो खुद डिजिट आ जाएगी हमारे पास। ये कुछ यूनिवर्सल प्रॉपर्टीज़ हैं, आप चाहें तो इन्हें लिख सकते हैं, आप चाहें तो इन्हें बता सकते हैं कि हाँ ये इस तरह से होती है और इसमें कोई चेंज नहीं होता है। Thank you. अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, पूछ, और आगे वाली क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर के बारे में जानेंगे। Okay, thank you.